प्रिद्रसको नमस्कार दिपावली की श्याम को किया गया एक छोटा सा सरल टोटका करवा सकता है आपका विभा यदि आपके विभा में लगातार देरी बनी हुई है लगातार अरजने आ रही है रिस्ते आ रहे हैं, बाते चल रही है लेकिन कोई भी बात कोई भी रिस्ता सफलता तक नहीं पहुँच पा रहा है देखने वाले आ रहे हैं, मीटिंग हो रही है लेकिन किसी भी परकार का पोजिटिव रिस्पॉंस आपको मिल नहीं पा रहा है कुछ ऐसे रिष्टे आ रहे हैं जो आपके लेवल के नहीं हैं आपको पसंद नहीं हैं तो वो आप अपनी तरब से मना कर दोगे और कुछ ऐसे रिष्टे जो आपके लेवल के हैं आपको पसंद है तो वो सामने से पका नहीं हो पाएगा या फिर रिष्टे आना बंद हो एक ऐसा सरल तोटका बताने वाला हूं। यदि आप ये तोटका कर दोगे तो विवा में आ रही बड़े से बड़ी अर्चन तत्काल दूर हो जाएगी और जल्द से जल्द साधी होने के योग बनेंगे। ये उपाएं जिन बच्चों की साधी में लगातार देरी बनी हुई वो खुद भी कर सकते हैं और यदि वो खुद नहीं कर पाते हैं तो ऐसी सिच्वेशन में माता पिता अपने बच्चों के लिए ये तोटका कर सकते हैं। सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए विवा में देरी होती क्यों हैं। जनम कुंडली का सब्तम भाव जहां से विशेस रूप से विभा का विचार किया जाता है यदि सब्तम भाव या फिर सब्तम भाव का स्वामे शनी ग्रह के प्रभाव में आ जाए तो विभा में लगातार विलंब होने वाले कंडेशन बन जाती है क्योंकि शनी देव बर्मान में एक ऐसे पलेनेंट है जो धीमी गती से चलते हैं अब सब्तम भाव या सब्तम भाव के स्वामे के साथ जब अपना संबना लेते हैं तो उसमें ये देरी करने का काम करते हैं बंती बंती बात बिगड़ जाने का मुखे कान क्या होता है जनम कुंडली का सक्तम भाव या फिर सक्तम भाव का स्वामी यदि राहू, केतू, सूर्य और मंगल इन अलगावादी ग्रहों के प्रभाव में आ जाएं तो ये बंती हुई बात को बिगाड़ने का काम करते हैं तो फिर दरसको ये तो हो गया विवाम में विलम होने का कारण, अब इसका हल क्या है, इस समस्या से किस परकार से बचा जा सकता है, यहाँ पर या तो आप अपनी जनम कुंडली का विशलेशन किसी अच्छे जोती सी से करवा लीजिए, और जनम कुंडली के आधार पर जो सट करने में आप सक्सम नहीं है, तो फिर आपको एक टोटका मैं बता रहा हूँ, यह टोटका दिपावली की शाम के समय आपने करना है, टोटका बताओं, इस से पहले आप से निविदन करना चाहूँगा, यदि आप चैनल पर नए हैं, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्स केसन आपको तुरंत मिल जाए, और वो वीडियो बिना किसी अडचन के आप आसानी से देख सके, तो प्रिर सको वो टोटका क्या है, किस परकार से करना है, इसको आप समझ लेजिए, आप एक काले रंग का कपड़ा ले लेजिए, कितना कपड़ा लेना है, रुमाल के बिलकुल फ्रेस और नया कपड़ा होना चाहिए, ये उपाए आपने शाम के समय करना है, दिपावली महापरव, ये तो आप जानते ही हैं, 12 नमबर को दिपावली महापरव मनाया जाएगा, तो 12 नमबर की शाम को आपने ये उपाए करना है, इस दिन रविवार रहेगा, तो शाम के समय कितने बजे आप ये उपाए कर सकते हैं, ये उपाए आप सुर्य आस्त होने के बाद और रातरी 12 बजे तक ये उपाए आप कर सकते हैं, करना क्या होगा, एक काले रंग का कपड़ा, रुमाल के साइट का बिलकुल फ्रेस कपड़ा आप ले लीजिए, उस कपड़े में क्या रखना है? साथ परकार की मिठाई solutions आपने रखने य कोई भी मिठाई आप इस कपड़े में रखने दिपावली महापराव का दिन हैं। ये तीन चीजे हो गई, साथ परकार की मिठाई, साथ लोंग और साथ इलाइची, ये जो लोंग आप लोगे न, ये बिल्कुल साप सुतरी लोंग होने चाहिए, टूटी भूटी लोंग नहीं चलेंगी और इलाइची भी साप सुतरी होने चाहिए, ये तीनों चीजें इस का लोकवाईज भी घुमा सकते हैं, no problem, और यदि बच्चे आप खुद कर रहे हैं ये उपाय अपने लिए, तो खुद अपने सिर्क के उपर से 7 बार घुमा लीजिए, और यदि आप माता पिता हैं, तो अपने बच्चों के सिर्क के उपर से घुमा लीजिए, दिपावली महा पर का दिन है, तो ऐसा तो है नहीं कि आपके बच्चे घर में नहीं होंगे, क्योंकि इतना बड़ा त्योहार है, तो हर बच्चा अपने घर में आही जाता है, चाहे कहीं भी नोकरी करता हो, या पढ़ाई करता हो, तो इस दिन तो कोई भी हो, अपने घर में आता ही है, और दीनमें आपको बता दिया, कैसे भी इसको गुमा लीजिये, और अपनी मनो कामना का चिंतन कीजी, उसके बाद यह पोटली ले करके आपने घर से भार निकलना है, और इस पोटली को कहां आपने डालना है, चोहराय पर, चोहराय क्या होता है, जहां से 4 रस्टे फटते हैं उसको बोलते हैं ''Çोहराया'' साइद आप जानते होंगे चुराया क्या होता है तो चुराये के बीचो बीच आपने इस पोटली को डाल देना है अब ये चुराया आपके घर के आसपास भी हो सकता है या आपकी घर से थोड़ा सा दूरी पे भी हो सकता है तो ऐसे में आप अपने गाड़ी से भी जा सकते हैं आप अपने सकूटी से भी जा सकते हैं बाइक से भी जा सकते हैं और यदि नजदिक है तो पैदल भी जा सकते हैं तो इसमें आपने वहां रुखने के वशक्ता नहीं, जैसे आप चुराया करोश कर रहे हैं, तो चलते चलते आप चुराया पर डाल सकते हैं, यदि आप पैदल हैं, तो चलते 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 छोड़ सकते हैं, या फिर आप बाइक पे हैं, सकुटी पे हैं, तो सकुटी पे चलत आप किसी भी समय कर सकते हैं बस ये पोटली आपने चुरहाए पर डालके अपने घर को आ जाना है बस एक बात का इसमें विशेश रूप से ध्यान आपने रखना है जब आप ये पोटली अपने घर से लेकर निकल रहे हो तो निकलने के बाद जब तक इसको चोरहाए पर छोड नहीं देते तब तक किसी के साथ आपने बोलडा नहीं है ये उपाय चुप चाप करने का है चुप के से करने का है और इसके बारे में किसी को बताना भी नहीं है कि मैंने ये उपाय किया है जब आपको result मिल जाए, जब आपका काम बन जाए, तो फिर आप किसी को बता सकते हो, कि मैंने तो ऐसे ऐसे ये उपाय किया था, मेरा काम बन गया, पहले किसी को नहीं बताना है, इस बात का ध्यान रखिए, हाँ, वीडियो को आप share जरूर कर सकते हो, अपने मुक्सिया नहीं बताना है, वीडियो को share जरूर कर सकते हो, यदि पुन्य के भागी तर आप बनना चाहते हो, तो उस वीडियो को share जरूर कर सकते हो, लोगों के पास, ताकि आप जैसे भी तो और भी बहुत सारे लोग हैं, बेचारे जिनकी साधी नहीं हो रही है, तो उनको भी लाब मिल ज बाराब जैसे पहले-पहले कर देना है, यदि आप अपनी या अपने बच्चों की जनम कुंडली का विशलेशन मुझसे करवाना चाहते हैं, जनम कुंडली के आधार पर जल्दी साधी होने के विशेस उपाए मुझसे जानना चाहते हैं, विभा में अर्चने क्यों आ रह बेच सकते हैं, अपनी जनम डिटेल लिखकर मेरे पास बेच सकते हैं, और जनम कुंडली का सटिक विशलेशन मुझसे करवा सकते हैं, जनम कुंडली विशलेशन की हमारी फीस होती है, वो फीस आपको पे करनी होती है, उसके बाद आपको पूरी जानकारी दे दी जाती है, तो प्रिदरस को यदि आपको कारेकरा मच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, सेर भी कर देना और अभी तक आपने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मुझसे लगातार जुड़े रहने के लिए अभी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजिएगा आज के लिए बस इतना ही, आगे फिर मिलेंगे तब तक के लिए, नमस्कार